नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Banking Help channel में। जब भी आप बैंक से लोन ले रहे हैं तो उसका टर्म्स एंड कंडीशंस बारीकी से पढ़ ले, उसका हर एक शर्तें बारीकी से समझ ले, स्पेशली education loan. लेकिन क्या होगा अगर आप ऑलरेडी दूसरे बैंक से education loan ले रखे हैं और बाद में पता चलता है कि उस बैंक में चार्ज किए गए इंटरेस्ट रेट दूसरे बैंकों के मुकाबले ज़्यादा है और उसका टर्म्स एंड कंडीशंस आपके लिए सुविधाजनक नहीं है। अगर आप इस टाइप की स्थिति में फंस गए हैं तो एक उपाय है, वो है take over of education loan. तो मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपकी लोन, education loan दूसरे बैंक में हो सकता है, वो प्राइवेट बैंक में हो या फिर कोई भी नेशनलाइज्ड बैंक में हो, और आपको उसे SBI में टेकओवर करना है तो उसके लिए कंडीशंस क्या है, उसका फैसिलिटीज़ आपको क्या मिलते हैं, उससे आपको फ़ायदे क्या होने वाले हैं और इस फैसिलिटी को लेने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको SBI में सबमिट करना होगा, सारे सवालों के जवाब मिलने वाला है इस वीडियो में, तो इसको ज़रूर अंत तक देखें।
You're a superhero.
तो पहले हम लोग जान लेंगे take over of education loan होता क्या है। मान लेते हैं कि आपने किसी प्राइवेट बैंक से education loan लिया था और उसकी रिपेमेंट पॉलिसी या कोई भी टर्म्स एंड कंडीशंस हो जिससे आप नाखुश होके उसको SBI में ट्रांसफ़र करने की फैसला लिया है। तो ये जो ट्रांसफ़र होने का प्रोसेस है इसी को बोला जाता है take over of education loan. तो ये प्रोसेस होता कैसे है? जैसे आप फैसला लेते हैं कि आप अपने पुरानी बैंक से लोन को SBI में ट्रांसफ़र करेंगे तो पुराने बैंक या पुराने लेंडर आपको एक पेंडिंग ड्यू अमाउंट का स्टेटमेंट इशू करता है। वो स्टेटमेंट के साथ और भी कई सारे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो सब आपको SBI में सबमिट करना होता है। सब डॉक्यूमेंट्स सबमिट होने के बाद SBI loan sanctioning का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। जैसे ही लोन सैंक्शन हो जाता है, SBI एक चेक या डिमांड ड्राफ्ट उस बैंक के नाम पे इशू करता है और वो चेक या डिमांड ड्राफ्ट आपकी पुरानी बैंक की में जो लोन है उसको क्लियर करके उसको क्लोज कर देता है और आपका सेम लोन SBI में स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को बोला जाता है टेक ओवर education loan या balance transfer of education loan. तो मेन सवाल ये है कि ये टेक ओवर करने का फ़ायदा क्या होता है या बैलेंस ट्रांसफ़र करने से स्टूडेंट को फ़ायदा क्या मिलता है। मैक्सिमम लोगों को पता नहीं है, पर मैं बता दूं कि टेक ओवर करने से आपका इंटरेस्ट रेट बहुत घट जाता है। अगर आपकी लोन किसी प्राइवेट बैंक में चल रहा है और आप उसको SBI में ट्रांसफ़र कराते हैं या फिर टेक ओवर कराते हैं तो आपकी एग्जिस्टिंग education loan की इंटरेस्ट रेट बहुत ही घट जाता है। आप चाहे तो गूगल करके देख सकते हैं ऐसा क्यों होता है। नॉर्मली टेक ओवर लोन पे बैंक का जो रिस्क प्रोफाइल है वो बहुत कम होता है, इसीलिए आपको बहुत ही किफ़ायती रेटों में लोन दिया जाता है।
तो education loan की takeover कराने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है या क्या क्या वो शर्तें हैं जिसको आपको पूरी करनी है। कंडीशन नंबर 1 कि टेक ओवर करते वक्त आपकी लोन अकाउंट से फुल अमाउंट डिसबर्स होनी चाहिए, यानी कि अगर आप प्राइवेट बैंक से 20 लाख तक लोन लेते हैं तो लोन अकाउंट से 20 लाख निकल जाना चाहिए। कंडीशन नंबर 2, लोन का रिपेमेंट स्टार्ट होनी चाहिए, यानी कि इंस्टॉलमेंट या EMI शुरू होनी चाहिए। कंडीशन नंबर 3, लोन takeover करते वक्त स्टूडेंट को मेजर होना चाहिए, यानी कि उसका स्टूडेंट का उम्र 18 साल से ज़्यादा होनी चाहिए। और कंडीशन नंबर 4 और इम्पॉर्टेंट कंडीशन है कि फर्स्ट टाइम takeover को ही कंसिडर किया जाता है बैलेंस ट्रांसफ़र करने के लिए, यानी कि अगर आप प्राइवेट बैंक से लोन ले रखे हैं तो उसको फर्स्ट या फ्रेश टेक ओवर ही SBI में कंसिडर किया जाता है। तो SBI में टेक ओवर करने के बाद आपको फीचर क्या क्या मिलता है। देखिए, लोन सैंक्शन होने के टाइम पे कोई भी प्रोसेसिंग फ़ी नहीं लागू होते, यानी कि प्रोसेसिंग फ़ी यहाँ पे नील है। कोई भी मार्जिन लागू नहीं होता है, यानी कि मार्जिन भी नील है। फुल अमाउंट फाइनेंस होता है। फर्दर स्टडी के लिए टॉपअप भी यहाँ पे कंसिडर किया जाता है। जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पे कोई भी मार्जिन नहीं है, यानी कि फाइनेंस अमाउंट जो पुराने बैंक में आउटस्टैंडिंग है प्लस अगर उसमें कोई भी पेनल्टी है या कोई भी टॉपअप सब इंक्लूडेड होता है। ये टेक ओवर करने के लिए मिनिमम 10 लाख से शुरू करके मैक्सिमम 1.5 करोड़ तक लोन कंसिडर किया जाता है। तो लोन अमाउंट के बराबर आपको कोलैटरल या सिक्योरिटी बैंक में देना होता है। आप कोलैटरल या सिक्योरिटी कोई फ्लैट या प्रॉपर्टी भी दे सकते हैं, या फिर RBI gold bond या फिर फिक्स्ड डिपॉजिट जैसे लिक्विड सिक्योरिटी भी दे सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं कि इस टेक ओवर में आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स बैंक में सबमिट करना होता है। पहले तो है कि 2 पासपोर्ट साइज फ़ोटो, उसके बाद स्टूडेंट और पेरेंट या गार्जियन की KYC documents, यानी कि Aadhaar card, voter card, in short ID card और एड्रेस प्रूफ आपको सबमिट करना होता है। उसके साथ पेरेंट या गार्जियन की इनकम डॉक्यूमेंट्स, अगर सैलरीड कस्टमर है तो सैलरी सर्टिफिकेट और 2 या 2 साल का IT return, और अगर बिजनेस कस्टमर है तो ऑडिटेड बैलेंस शीट और 2 साल का IT return. उसके साथ आपको देना होता है कम्प्लीटली फिल्ड एप्लीकेशन फॉर्म और आपकी पुराने लेंडर्स या पुराने बैंक की जो ड्यू वाला लोन अकाउंट स्टेटमेंट वो आपको सबमिट करना होता है। तो ये सब डॉक्यूमेंट सबमिट होने के बाद बैंक आपकी लोन सैंक्शन कर देता है और आपकी पुरानी बैंक में जो education loan है वो क्लोज होके नया से लोन शुरू होता है SBI में। तो I hope कि आपके सारे जो डाउट थे, सारे क्वेश्चंस थे, सब कुछ सबके जवाब आपको मिल चुका है। अगर फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट या क्वेश्चन है तो बेझिझक मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूंगा। और लास्ट में एक छोटा सा दरख्वास्त, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।